नंबर एक, मुझे वैरायटी बढ़ाना होगा, लेकिन कैसे बढ़ाऊं और क्या-क्या वैरायटी मेंटेन करूं? नंबर दो, कस्टमर को बार-बार खरीदारी के लिए कैसे प्रेरित करूं? कितना तरीका मुझे आता है, उसे और इंप्रूव कैसे करूं? पॉइंट नंबर तीन, वो कौन सा तरीका है जिससे मेरे ग्राहक अपने परिचित लोगों को मेरे शॉप में आने के लिए प्रेरित करें? ऐसा करना मेरे लिए कैसे संभव होगा? पॉइंट नंबर चार, ग्राहक को संतुष्ट करने के लिए किस हद तक जा सकता हूं? दोस्तों नमस्कार, मैं mohan thawait m take channel में फिर से एक बार आपका स्वागत करता हूं। मेरा बिजनेस नहीं चल रहा है सर, कुछ उपाय बतलाइए। ये सवाल अक्सर मेरे कई सब्सक्राइबर मुझे कमेंट में लिखते हैं। मुझे ये तो नहीं पता कि आपका कौन सा व्यापार है, किस जगह पर है और आपके मार्केट का लोकेशन कैसा है, इसलिए मैं कुछ यूजफुल और नॉलेजेबल बातें बतलाने जा रहा हूं जो आपके ऑफलाइन बिजनेस के लिए बहुत फायदेमंद हो सकता है। दोस्तों, किसी भी बिजनेस में सफलता हासिल करने के लिए एटीट्यूड और टेक्निक दोनों की भूमिका बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। सबसे पहले मैं एटीट्यूड के बारे में बात करूंगा, उसके बाद टेक्निक पर एक स्टोरी आपके साथ शेयर करूंगा जिसमें व्यापार की सफलता के लिए चार अनमोल प्रश्न मिलेंगे। ध्यान से समझिएगा और चाहे तो वीडियो को डाउनलोड करके रख लीजिएगा, बाद में काम आएगा। अंत तक बने रहे वीडियो मेरे साथ, एक भी वाक्य मिस न करें। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे दोनों चैनल m take channel और करेक्ट बिजनेस पॉइंट पर विजिट कीजिए। आपको व्यापार बढ़ाने के लिए 150 से भी ज्यादा प्रैक्टिकल टिप्स मिलेंगे जिसे मैंने अपने वर्षों के व्यापारिक अनुभव के आधार पर तैयार किया है। तो आइए शुरू करते हैं। मेरे शॉप में ग्राहक नहीं आते, दुकान नहीं चल रहा है। व्यापार में आगे बढ़ने का रास्ता जब नजर ना आए तो सबसे पहले अपने अंदर की कमियों को तलाश करना पड़ता है। उसे ठीक करने के लिए सेल्फ इंप्रूवमेंट पर ध्यान देना पड़ता है। नंबर एक, अपने एटीट्यूड को, अपने जोश और उत्साह को बेहतर बनाए रखें, कभी कम मत होने दीजिए। नंबर एक, मेरा बिजनेस नहीं चल रहा है, इस लाइन को आज के बाद दोबारा अपने दिमाग पर मत लाइए, क्योंकि ये लाइन जब जब दिमाग में आता है दिमाग में चिंता और टेंशन पैदा करता है और मन डिप्रेशन में चला जाता है। अगर अर्जुन के दिमाग में चिंता और तनाव पैदा करने वाली सोच होता, मन से डिप्रेस होता, तो मछली की आंख पर कभी निशाना नहीं लगा पाता। आज की तारीख में जितना भी काम आप कर रहे हैं, उत्साह के अभाव में उतना काम करना भी आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। इसलिए चिंता छोड़िए और चिंतन का रास्ता पकड़िए। मेरा बिजनेस नहीं चल रहा है, इस लाइन को बदलकर खुद से सवाल कीजिए कि मेरा बिजनेस क्यों नहीं चल रहा है। आपकी अंतरात्मा आपको परफेक्ट सलाह देना शुरू कर देगा, उस पर विश्वास कीजिए। दिल से निकला हुआ कोई विचार कभी गलत नहीं होता, उस पर अमल करना शुरू कीजिए। वो आपके सामने विकल्प भी रखेगा और उत्साह को दुगुना कर देगा।
दूसरी बात, ऐसा कोई भी काम ना करें जो आपके अंदर टेंशन और तनाव पैदा करता हो। लेकिन व्यापार की ग्रोथ के लिए या व्यापार के लिए किया जाने वाला किसी भी कार्य को कभी बोझ ना समझें। टेंशन, तनाव या बोरिंग शब्द जैसे किसी भी नाम से संबोधित मत कीजिए, उसे चैलेंज शब्द से संबोधित कीजिए। जैसे मुझे नए ग्राहकों को आकर्षित करना है, ये मेरे लिए एक चैलेंज है। मुझे उधार कंट्रोल करना है, थोड़ा मुश्किल है लेकिन असंभव नहीं है। फला फला ग्राहक मेरे शॉप में अब नहीं आते, मुझे किसी भी तरह वापस अपने शॉप में बुलाना है। मुझे अपनी क्षमता का पूरा इस्तेमाल करना होगा, हर हाल में अपनी सेल बढ़ाना है, ये मेरे लिए एक चैलेंज है। इस तरह से हर मुश्किल और असंभव लगने वाले काम को चैलेंज के रूप में स्वीकार करेंगे तो आपके अंदर जोश उमड़ने लगेगा और उसे पूरा करने के लिए आप रोमांचित हो जाएंगे। तीसरी बात, जब आप अपने शॉप की शुरुआत किए होंगे तो आपके मन में थोड़ा सा डर और बहुत ज्यादा आत्मविश्वास रहा होगा, जो आपके डर पर हावी होकर आपको व्यापार करने के लिए प्रेरित किया होगा। इस दुनिया में जब जब किसी ने कुछ नया करने की कोशिश किया, उसे तारीफ कम सुनने को मिला और आलोचनाएं ज्यादा मिली, लेकिन खुद पर विश्वास करने की वजह से वो सफल हुआ। इसलिए दुनिया वालों की सलाह के बजाय खुद के सलाह पर ज्यादा विश्वास कीजिए। पॉइंट नंबर दो, वो मत देखिए जो लोग देखते हैं, वो देखिए जिसे लोग देख नहीं पाते। जैसे हजारों लोग मॉल में जाते हैं, जमकर शॉपिंग करते हैं, वहां पर discount, offer, free gift, coupon, point collection और वैरायटी की चकाचौंध उन्हें आवश्यकता से अधिक खरीदने के लिए प्रेरित करता है। लेकिन एक उद्यमी, एक इंटरप्रेन्योर ऐसे मॉल में यह सोचकर जाता है कि वो अपना प्रोडक्ट उस मॉल में कैसे बेच सकता है जहां पर कस्टमर की भरमार है। बिल्कुल इसी तरह से जब भी आप छोटे बड़े किसी भी शॉप पर कुछ खरीदने जाते हैं तो आपका ध्यान दो चीजों पर होना चाहिए, अपने ऑर्डर के वस्तु, उसकी क्वालिटी और कीमत पर, और दूसरा उस व्यापारी के बिजनेस करने के तरीके पर, उसके लेन देन के तरीके पर, कस्टमर हैंडलिंग, बातचीत के तरीके पर। उसको देखकर उसके पीछे के सिद्धांत को समझने का प्रयास करें। जो चीज आपको बेहतर लगे ग्रहण कीजिए। जब वक्त मिले उसके तरीके पर खुद से तर्क वितर्क कीजिए। अपने अंदर के दिव्य दृष्टि को जागृत कीजिए। एक बार समझ में आ गया तो वो टेक्निक आप कभी भूलेंगे नहीं। इसी तरह से जब भी जो भी जहां से बेहतर नॉलेज मिले ग्रहण कीजिए। आप एक वर्ष में अपनी बौद्धिक क्षमता को बहुत ज्यादा इंप्रूव कर लेंगे, क्योंकि पूरा मार्केट ही एक खुली किताब है। आइए अब बात करते हैं टेक्निक के बारे में। बारहवीं क्लास की पढ़ाई कंप्लीट करने के बाद जतिन ने पढ़ाई छोड़कर एक शॉप खोल लिया। आगे की पढ़ाई प्राइवेट करने लगा। दो साल तक उसका व्यापार औसत गति से चलता रहा, क्योंकि वो अपने बिजनेस के प्रति सीरियस नहीं था। एक दिन उसके पिता को अपनी मां से बात करते सुना कि बेटा अब बड़ा हो गया है, हमें अब उसकी शादी कर देना चाहिए। पहले तो उसके मन में लड्डू फूटने लगे, लेकिन जैसे ही व्यापार और इनकम की तरफ ध्यान गया वो सोच में पड़ गया, क्योंकि उसकी कमाई इतना नहीं था कि पत्नी के आने के बाद उसके जरूरतों को बेहतर ढंग से पूरा कर सके। उसके मन में अब यही सवाल बार-बार आने लगा कि दुकान नहीं चलता, क्या करूं। कुछ दिनों तक चिंता में डूबा रहा, उदास और हताश रहने लगा।
एक दिन उसने सवाल को ही बदल दिया। अब वो सोचने लगा, मेरे शॉप में ग्राहक क्यों नहीं आते, औरों की तरह मेरा व्यापार क्यों नहीं चलता। एक कॉपी और पेन लेकर विचार मंथन करने लगा कि मेरा बिजनेस क्यों नहीं चल रहा, आखिर क्या कमी है मुझमें। ये सोच सोचकर जतिन पहले चिंता में डूब जाता था, अब चिंतन करने लगा, गहराई से अपने व्यापार की ग्रोथ के बारे में उन बातों पर, उन पॉइंट पर फोकस होने लगा कि कैसे मैं अपने व्यापार को रफ्तार दे सकूं। उसके मन में जो भी विचार आता कि ऐसा करने से व्यापार बढ़ सकता है, उसे एक पन्ने पर नोट कर लेता। जब वक्त मिलता एक सरसरी निगाह से अपने पॉइंट को पढ़ लेता, उस पर मनन करता ताकि उसे आगे क्या करना है याद रहे। और अंततः विचार मंथन के बाद उसने अपने व्यापार की ग्रोथ के लिए चार पॉइंट खोज निकाला। नंबर एक, मुझे वैरायटी बढ़ाना होगा, लेकिन कैसे बढ़ाऊं और क्या-क्या वैरायटी मेंटेन करूं। दोस्तों, अगर आपको सूत्र याद है तो आपके लिए गणित का क्वेश्चन सॉल्व करना आसान हो जाता है। ठीक वैसे ही इन सवालों का जवाब तलाश करने के लिए विचार मंथन की जितनी गहराई तक जाएंगे, आपके सफलता का मार्ग भी उतना ही ज्यादा आसान होते चला जाएगा। तो आखिर जतिन ने इन सवालों का जवाब कैसे तलाश किया अपनी सफलता के लिए, आइए जानते हैं। अपने व्यापार से संबंधित जो वस्तु मार्केट में ट्रेंडिंग पर हो उसे अपने शॉप में रखना शुरू कर दिया। जिस वस्तु की डिमांड चार पांच ग्राहक लगातार करने लगे, उस वस्तु को थोड़े मात्रा में ही सही शॉप में रखना शुरू कर दिया। ऐसा प्रोडक्ट जो दूसरे वस्तुओं से रिलेटेड या कनेक्टेड हो, जैसे कोल्ड ड्रिंक बेचते हैं तो दूध, लस्सी, शरबत की वैरायटी, फल फ्रूट बेचते हैं तो ड्राई फ्रूट की वैरायटी, बिस्किट और मिक्सचर बेचते हैं तो बर्थडे मोम, बर्थडे बैनर, स्पार्कल कैंडल, बलून, चाकू, मोबाइल शॉप है तो एसेसरीज आदि। इस तरह से अपने शॉप से संबंधित वैरायटी बढ़ाना शुरू कर दिया। आप भी अपने शॉप से कनेक्ट होने वाले वस्तुओं को समझने का प्रयास कीजिए, वैरायटीज और बिक्री भी बढ़ना संभव हो जाएगा। जतिन के लिए पैसों का अरेंजमेंट करना संभव नहीं हुआ तो अपने बेवजह के खर्चों में कटौती करना शुरू कर दिया और अपने व्यापार की आमदनी से बचत होने वाले पैसों को शॉप के वैरायटी मेंटेन पर निवेश करना शुरू कर दिया। थोड़े मात्रा में ही सही, लेकिन वैरायटी उसके शॉप में धीरे-धीरे बढ़ने लगा। पॉइंट नंबर दो, कस्टमर को बार-बार खरीदारी के लिए कैसे प्रेरित करूं, कितना तरीका मुझे आता है, उसे और ज्यादा कैसे इंप्रूव करूं। जैसे डॉक्टर किसी पेशेंट का दांत निकालते वक्त उसे बातों में उलझाता है और कब दांत निकाल देता है पता ही नहीं चलता। क्वालिटी और नॉलेज की चंद शब्द ऐसे बोलिए कि महंगा वस्तु भी ग्राहक को महंगा ना लगे। ग्राहक को जो वस्तु बेच रहे हैं उसके बारे में जानकारी इस तरह दें कि कीमत से ज्यादा उसका वैल्यू नजर आए। अपरिचित ग्राहकों से बात करने का तरीका ऐसा हो जैसे बहुत पहले से उसे जानते हो। जतिन अपने संकोच प्रवृत्ति को कंट्रोल करने लगा, लोगों से आत्मीयता से बातचीत करने लगा था। जब ग्राहक किसी वस्तु के बारे में जतिन से बात करता तो उस वस्तु के बारे में जो भी बेहतर नॉलेजेबल जानकारी जतिन के पास होता उसे चंद शब्दों में जरूर बतलाता।
जैसे एक दिन एक ग्राहक ने कहा, भाई साहब अगरबत्ती जल्दी ही समाप्त हो जाता है, मुझे ऐसा अगरबत्ती देना जो देर तक जले। जतिन ने एक अगरबत्ती देकर कहा, भाई साहब इसे जलाने से पहले पानी में एक बार डुबाकर निकाल दीजिए, फिर पूजा करने के बाद ऐसी जगह पर रखें जहां पंखे या कूलर की डायरेक्ट हवा न पड़े। आधे घंटे तक जलने वाली अगरबत्ती कम से कम एक घंटे तक जरूर जलेगी। ग्राहक इतना सुनने के बाद बोला, यार क्या आइडिया दिया है, बहुत माइंडेड आदमी है भाई तू। एक ग्राहक ने उससे एक दिन शिकायत किया कि मच्छर अगरबत्ती कोई भी जला लो सब बेकार है, कोई काम नहीं करता। जतिन ने पूछा, कब जलाते हैं? ग्राहक ने कहा, रात को सोते समय। जतिन ने कहा, भाई साहब एक काम करना, शाम को जब अंधेरा होने लगे उस वक्त ये अगरबत्ती कमरे में जला देना और लगभग 20 मिनट कमरे के दरवाजे खिड़की बंद कर देना, उसके बाद खोल देना। एक तो मच्छर कमरे में प्रवेश नहीं करेंगे, दूसरा जो कमरे में रहेंगे वो भाग जाएंगे, और तीसरा रात को चैन से आप सो पाएंगे। ग्राहक ने कहा, यार बहुत पते की बात बतलाया, धन्यवाद आपका, thank you. Jatin ने एक तथ्य खोज निकाला कि ग्राहक या तो सस्ता मिलने के कारण मेरे पास आएंगे, बेहतर क्वालिटी मिलने के कारण आएंगे, या तीसरा अपनी समस्या का समाधान तलाश करने आएंगे, या किसी वस्तु के बारे में बेहतर नॉलेज मिलने की वजह से आएंगे। जब भी उसे वक्त मिलता अपने प्रोडक्ट के बारे में नॉलेज को बढ़ाता। कस्टमर जब भी किसी प्रोडक्ट के बारे में अपना एक्सपीरियंस बतलाता उसे दिमाग में अच्छी तरह से बिठा लेता, क्योंकि ये नॉलेज दूसरे ग्राहकों को हैंडल करने में उसकी बहुत मदद करता। ग्राहकों की छोटे-छोटे गुस्ताखियों पर गुस्सा करने के बजाय वो संयम से काम लेने लगा। पॉइंट नंबर तीन, वो कौन से तरीके हैं जिससे मेरे ग्राहक लोगों को मेरे शॉप में आने के लिए प्रेरित करें? ऐसा करना मेरे लिए कैसे संभव होगा? जतिन के दिमाग में बेहतर भविष्य की परिकल्पना ने उसके सोचने और लोगों के साथ व्यवहार करने के तरीके को ही बदल कर रख दिया। वो अब मुस्कुराकर लोगों का अभिवादन करने लगा, उन्हें इज्जत देना शुरू कर दिया। ग्राहकों के साथ बातचीत के दौरान ग्राहक की कोई बात उसे अच्छा लगता तो तुरंत उसके गुण की तारीफ कर देता। अब उसके साथ में नए ग्राहकों की संख्या बढ़ने लगा। जो लोग पहले भी उसके साथ में आते थे उन्हें अब जतिन के इस तरह के व्यवहार में बदलाव स्पष्ट नजर आने लगा। कभी-कभी कोई रेगुलर ग्राहक उसे यह भी बोल देता कि लोगों के साथ तुम्हारा बर्ताव अब पहले से बदल गया है, अब तुम पक्का बनिया की तरह व्यवहार करने लगे हो। लेकिन जतिन इतना करके भी संतुष्ट नहीं था। वो अब ये सोचने लगा था कि शर्मा जी, वर्मा जी, सक्सेना साहब और जो लोग कभी मेरे शॉप में आते थे उन्हें वापस अपने शॉप में कैसे बुलाऊं। वो समय निकालकर लोगों को कॉल करने लगा, उनसे शॉप में ना आने का कारण पूछने लगा। लोग बहाने बनाते तो वो उन्हें कुछ ऑफर के बारे में बतलाता, कुछ स्पेशल डिस्काउंट की बात करता, किसी किसी को आकर्षित करने के लिए चौंकाने लायक कीमत बतलाता। लोगों के साथ कनेक्ट होना, जब भी वक्त हो ग्राहकों से उसके परिवार और काम के बारे में जानना, बच्चों के बारे में उनके पढ़ाई के बारे में जानना, उनके पसंद नापसंद के बारे में जानना, उनके गुणों की तारीफ करना। दोस्तों, बोलने के लिए सभी तैयार रहते हैं, सुनने वाले कम मिलते हैं। सुनने वाले बन जाइए, लोगों के राजदार बन जाएंगे। लोग आपके शॉप पर आने के लिए औरों को सजेस्ट करना भी शुरू कर देंगे।
सेवा भाव से अपने व्यापार में समर्पित रहे, ग्राहक की आवश्यकता को तुरंत पूर्ति के लिए तत्पर रहें। लोग आपके साथ में किसी दूसरे को जाने का सजेशन कब देते हैं? वो ऐसा तभी करते हैं जब वो आपके कीमत और आपके व्यवहार से संतुष्ट होते हैं, प्रभावित होते हैं। पॉइंट नंबर चार, ग्राहक को संतुष्ट करने के लिए किस हद तक जा सकता हूं? जतिन फिक्स्ड प्राइस शॉप के बजाय वेरिएबल प्राइस रखा था। वो पैसा कमाना तो चाहता था, लेकिन ग्राहकों के संतुष्टि का ध्यान रखता था। भविष्य में डील की संभावनाओं को ध्यान में रखकर लोगों से दो चार शब्द बात करके इतना अंदाजा लगा लेता था कि उस व्यक्ति के दोबारा शॉप में आने की संभावना कितनी है। क्या वो मोहल्ले का व्यक्ति है, क्या वो आसपास किसी दूसरे गांव से अक्सर आते रहता है, क्या वो कहीं सर्विस करता है, क्या वो कुछ दिनों के लिए मेहमान बनकर आया है, क्या वो स्टूडेंट है आदि। जब कोई व्यक्ति उसके शॉप में पहली बार आता तो डीलिंग प्रोसेस के दौरान जतिन इस तरह से बात करता जैसे वो ग्राहक पुराना परिचित हो। वो ग्राहक के डिमांड, उसके पसंद के बारे में बात करता। अपने दिमाग में औरों की तरह बेकार का कचरा स्टोर करने के बजाय अपने शॉप में आने वाले ग्राहकों के बारे में इंफॉर्मेशन को स्टोर करता था जो उसे ग्राहक के द्वारा प्राप्त होता था। जब भी कोई ग्राहक दोबारा उसके शॉप में आता तो तुरंत ग्राहक के पसंदीदा टॉपिक पर ही बात करता। क्यों? क्योंकि आपको भी वही इंसान सबसे अच्छा और प्यारा लगता है जो आपको आपके पसंद को, आपकी बातों को सुनने में सबसे ज्यादा दिलचस्पी लेता है। इस तरह से जतिन ग्राहक के मन में अपना बेहतर इमेज बनाने में कामयाब हो जाता। जतिन आखिर है कौन? दोस्तों, आपके अंदर बैठा हुआ वो महत्वाकांक्षी व्यक्ति है जिसे अपने लक्ष्य तक पहुंचने के लिए चिंगारी से सोलह बनने की देर है। सवाल इस बात का नहीं कि आपने किसी नए ग्राहक को कितने का माल बेचा, सवाल इस बात का भी नहीं कि नए ग्राहक से कितना कमाया आपने, सवाल इस बात का है कि नए ग्राहक को माल बेचने के दौरान उसके द्वारा वस्तु खरीदकर शॉप से बाहर जाते वक्त उसके मन में आपने अपना कैसा इमेज तैयार किया, चाहे कीमत में डिस्काउंट देकर, रेट टू रेट सामान बेचकर, उसके व्यक्तित्व की तारीफ करके, उसके बारे में जानकारी लेकर आदि, किसी भी तरीके से उसे प्रभावित कर उसके मन में अपना बेहतर छवि बनाने में कामयाबी हासिल कर लिया तो उस ग्राहक के शॉप में दोबारा तिबारा बार बार शॉप में आने की संभावना बढ़ जाएगी। लोगों को अपनी शॉप में दोबारा खरीदारी करने के लिए प्रेरित करने के लिए आप किस हद तक जा सकते हैं, वही आपका ओरिजिनल बिजनेस है। दोस्तों, वीडियो अगर आपको मोटिवेट कर दे तो एक लाइक जरूर कर दीजिए। अपने दोस्तों को मोटिवेट करने के लिए ये वीडियो शेयर जरूर करें और साथ ही इस वीडियो के बारे में अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। चैनल पर आपका पहला विजिट हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि ऐसे ही मेरे नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।